नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। स्टूडेंट, इस वीडियो में देखेंगे हम class 12 maths में चैप्टर नंबर 5 जो चल रहा है आपका Continuity एंड Differentiability में, ठीक है। एक्सरसाइज 5.2 कर रहे थे हम लोग और इसके मैं आपको 5 क्वेश्चन बता चुका हूं और उससे रिलेटेड बेसिक कंसेप्ट भी बता चुका हूं Differentiability टेस्ट, ठीक है। तो इसमें हम करेंगे student question number 6, 7 and 8 question करेंगे और काफ़ी अच्छे क्वेश्चन और इम्पॉर्टेंट भी हैं और इससे आपकी जो समझ है वो और भी ज़्यादा बढ़ेगी कि हम differentiate कैसे करेंगे किसी फंक्शन का, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 से, ठीक है। तो सॉल्यूशन करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 में हम नोट कर रहा हूं। आप मैंने कहा सबसे पहले क्या मान लीजिए, लेट आप y इक्वल टू मान लें या f of x equal to आप मान सकते हैं, ठीक है। आपकी जो मर्जी आप मान लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये मैं आपको क्वेश्चन नंबर 5 तक आपने देख लेंगे कि कैसे किए हुए हैं। आप चाहे y मानो या f of x, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, इक्विवेलेंट होते हैं, ठीक है। दोनों इक्वल ही हैं, कोई अंतर नहीं है। Y का जब differentiate करते हैं तो dy by D x लिखते हैं और जब fx का करते हैं तो f डैश x लिखते हैं, बस यही है, कुछ भी फर्क नहीं है। तो स्टूडेंट इसको हम कैसे करेंगे, तो देखिए इसमें मुझे दिख रहा है कि एक तो कॉस है इसमें ये और एक साइन है, ठीक है। अब ध्यान रखना कॉस के लिए जो एंगल है यहाँ पे वो एक्स क्यूब है, क्या है, एक्स क्यूब है, एक्स नहीं है, ध्यान रखना। ऐसे देखिए साइन के लिए जो एंगल है वो x to the power 5 है और बल्कि साइन के ऊपर भी स्क्वायर लगा हुआ है। तो थोड़ा सा इसको ढंग से समझना स्टूडेंट, मैं आपको पूरा जो है सही से इसको कराने की पूरी कोशिश करूंगा अपनी तरफ से, ठीक है। तो चलिए इसमें देखिए मुझे दिख रहा है एक फंक्शन ये है और एक फंक्शन ये है, तो यहाँ पे लग रहा है आपका प्रोडक्ट वाला, ठीक है, यानी कि प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शन कि आपको बताया था मैंने फॉर्मूला, ठीक है। अगर आप फॉर्मूला देखें पीछे बेसिक कंसेप्ट में भी ये बता रखा है, ठीक है, कि ये होता है देखिए d बाई डी एक्स यानी कि differentiate ऑफ टू फंक्शन, एक फंक्शन u है एक फंक्शन v है, यानी कि प्रोडक्ट है आपका पहला और दूसरा। तो इसका होता है स्टूडेंट कि पहला फंक्शन आएगा u and d by d x होगा किसका, सेकंड फंक्शन का, यानी कि v का, एंड प्लस फिर आएगा second function and d upon d x होगा किसका, आपका फर्स्ट फंक्शन का। समझ में आ गया क्या लगा formula, first function d upon d x second function, ठीक है, plus second function and d upon d x of first function, ठीक है। यानी कि एक बार दूसरे वाले फंक्शन का differentiate करेंगे, पहला आगे आ गया, अब दूसरा आगे आएगा और पहले का differentiate करेंगे, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो इसका हम क्या करते हैं, differentiate करते हैं। आप लिख सकते हैं यहाँ पे कि हम क्या कर रहे हैं, differentiate कर रहे हैं, ठीक है। Differentiate with respect to, short में ऐसे लिखते हैं ना, विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है, जो differentiate कर रहे हैं विथ रेस्पेक्ट टू एक्स इसका। तो इधर तो होता है आपको सीधा पता है dy by डी एक्स हम इसको लिख लेंगे, ठीक है। यहाँ पे पहले चलिए मैं डी अपॉन डी एक्स ही लगा लेता हूँ सबसे आगे, एक्स क्यूब एंड दूसरा आपका sine square x to the power five, ठीक है। अब देखिए ये हो गया आपका u and ये हो गया आपका v, तो इस फॉर्मूले में आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, d y by d x इधर आपका चलता रहेगा। तो फर्स्ट है आपका कॉस एक्स क्यूब, u की जगह आ जाएगा and d upon d x v, v मतलब ये पीछे वाला आपका आ जाएगा sine square x to the power five, फिर बीच में प्लस आएगा, फिर ये वाला आ जाएगा v वाला, यानी कि sine square x to the power five, मतलब इनको आगे पीछे कर देंगे, ये आगे हो जाएगा और ये पीछे। डी बाई डी एक्स किसका होगा, कॉस एक्स क्यूब का होगा, ठीक है। समझ में आ रही बातें, बहुत आसान है। अब देखिए जरा यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट होता है। देखिए हमको जो फॉर्मूला पता है स्टूडेंट, वो फॉर्मूला हमको मालूम है किसका, साइन एक्स का पता हमको फॉर्मूला। अगर मैं आपको फॉर्मूले की बात करूं तो हमको फॉर्मूला किसका पता है, साइन एक्स का। हमको डी बाई डी एक्स पता है साइन एक्स का, और साइन एक्स का क्या होता है स्टूडेंट, कॉस एक्स होता है। लेकिन यहाँ पे चलिए अभी इसको तो दूर की बात है, चलिए ये एक्स नहीं है, x to the power five है, ठीक है, इसका भी अभी हम सॉल्यूशन बताएंगे। लेकिन ऊपर देखिए स्क्वायर भी लगाओ इसको, चलो दो मिनट के लिए चलो इसको एक्स ही मान लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो साइन स्क्वायर एक्स का मैंने आपको कोई फॉर्मूला नहीं बता रखा, अभी जितना भी हमने पढ़ा है साइन स्क्वायर एक्स का कोई फॉर्मूला नहीं है, ठीक है। तो अब कैसे होगा साइन स्क्वायर एक्स का, देखिए ध्यान से, साइन स्क्वायर एक्स का कैसे होगा, साइन स्क्वायर एक्स का कैसे होगा, देखिए एक्स, एक्स मतलब x to the power five है ना, उसको भी कर लेंगे। फिलहाल मैं आपको रैंडमली ऐसे बता रहा हूं, इसको आप ऐसे लिखेंगे, सबसे पहले d by d x sine x to the power two ऐसे लिख दीजिएगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम है, ये और ये दोनों एक ही चीज है। ध्यान रखना ब्रैकेट लगाना जरूरी है, अगर आप ब्रैकेट नहीं लगाओगे तो वो स्क्वायर केवल एक्स का माना जाएगा, ठीक है। मतलब ऐसे मत लिखना साइन एक्स स्क्वायर, ये अलग चीज है, ये नहीं लिखना, ये दोनों इक्वल है लेकिन ये इसके इक्वल नहीं है। तो देखिए यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला आएगा, इस पूरे को आप x मान लीजिए। तो आपको बता रखा है स्टूडेंट मैंने d by d x x to the power n का फॉर्मूला, क्या x to the power n, n मतलब कोई भी नंबर आ सकता है, तो n x to the power n minus one, तो ये वाला फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। इसको x मान लिया, n, n की जगह क्या है टू है, तो n आ जाएगा आगे, यानी कि टू एक्स, एक्स मतलब साइन एक्स, ठीक है, x मतलब साइन एक्स, ठीक है, उसकी पावर n माइनस वन, तो n, n मतलब टू, टू माइनस वन कितना हुआ वन, तो वन लिखने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। अब चेन रूल लगेगा क्योंकि ये x नहीं है, तो d अपॉन डी एक्स किसका होगा, इसी का होगा, यानी कि साइन एक्स का होगा, ठीक है। एंड then sine x का आप क्या लिख देंगे, फिर से कॉस एक्स लिख देंगे। तो इस तरह से आपका ये हो गया किसका, साइन स्क्वायर एक्स का, किसका हुआ स्टूडेंट, साइन स्क्वायर एक्स का मैंने ये बताया आपको क्या, two sine x cos x. अब जरा देखिए यहाँ पे एक्चुअली यहाँ पे बात क्या हो रही है, देखिए ध्यान से देखिए, इसको तो आप जैसा है वैसे लिख दीजिए। सबसे पहले कॉस एक्स क्यूब को वैसे लिख दीजिए। आप इस स्क्वायर को कहाँ करेंगे, आप ऊपर करेंगे, मतलब इस तरह से ऊपर करेंगे, ठीक है। तो इसका क्या होगा आपका, ये x हो जाएगा, ये पूरा आपका क्या मान जाएगा, इतना इतना x, x to the power two का क्या बताया मैंने, टू साइन एक्स, क्या बताया, two sine x, sine x. आप x की जगह कौन चल रहा है, ध्यान रखना, x to the power five चल रहा है। क्लियर हो गई बातें। ये हमने कैसे किया पता चला ना यहाँ से, देखिए साइन स्क्वायर एक्स का ऐसे साइन एक्स का होल स्क्वायर लिखेंगे तो टू सबसे आगे आ जाएगा साइन एक्स, साइन एक्स मतलब ये वाला आ जाएगा, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग, ठीक है जी। एन की जगह टू लिया, एक्स की जगह साइन एक्स है, ठीक है, बात क्लियर। और टू माइनस वन करेंगे तो वन ही आएगा, उसको लिखने की जरूरत नहीं है। तो ये आपका टू आगे आ गया और ये एक्स हो गया, ये पूरा क्या हो गया एक्स। लेकिन क्या ये एक्स था, नहीं था ना एक्स। देखिए यहाँ पे क्या एक्स था तो चेन रूल लग जाएगा, उसका क्या होगा, differentiate होगा, यानी कि डी अपॉन डी एक्स किसका होगा, इसी को होगा आपका sine x to the power five का। ध्यान रखिएगा इस पूरे को मैंने क्या माना, एक्स, तो इसको भी भूल ही जाओ बल्कि फिलहाल, ठीक है, इस पूरे को एक साथ लो साइन एक्स, ठीक है, उसकी पावर टू का हमने ऐसे करके कर दिया, टू साइन एक्स और उसका दोबारा कर दिया, कर दिया दोबारा। चलिए कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। चलिए sine square x to the power five ऐसे लिखिए, इसका कॉस एक्स क्यूब। अब देखिए स्टूडेंट आपको कॉस एक्स का भी बता रखा है मैंने, d upon d x of किसका, कॉस एक्स का अगर आप देखेंगे तो होता है माइनस का साइन एक्स, ठीक है, तो इसका हम लिख देंगे क्या, इंटू करके माइनस का साइन एक्स। अब एक्स की जगह कौन है, एक्स क्यूब है, ध्यान रखना। अब वो एक्स नहीं है तो उसका चेन रूल के अकॉर्डिंग एक्स क्यूब का क्या होगा, फिर से differentiate होगा, ठीक है, क्योंकि हमने इसको क्या माना, इसको हमने एक्स माना एज अ एक्स, तो कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स, एक्स मतलब एक्स की पावर थ्री, तो वो एक्स थोड़ी ना है, वो तो हमने सोचा, ठीक है, तो डी अपॉन डी एक्स उसी का होगा जिसको हम सोचते हैं। क्लियर हो गई बातें। चलिए वो इस टू को आप सबसे आगे ले सकते हैं, टू कॉस एक्स क्यूब, ठीक है student, two cos x cube into ये sine x to the power five. और आपको साइन एक्स का बताया भी, साइन एक्स का क्या बताया स्टूडेंट मैंने, कॉस एक्स आपको पता है, साइन और ये क्या है उसके लिए एक्स है, ध्यान रखना, इसको मान लीजिए कि एक्स है तो साइन एक्स का कॉस एक्स, एक्स मतलब x to the power five, लेकिन क्या वो एक्स है, नहीं है, तो उसको सोचा था हमने, जिसको सोचते हैं एक्स उसका दोबारा होता है, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे भी sine x to the power four को क्या सोचा, एक्स सोचा, ठीक है, यहाँ पर इसको एक्स सोचा, क्लियर है, तो उसका तब दोबारा हुआ ना उसका, क्यों, क्योंकि उसको सोचा था एक्स थोड़ी ना हो, समझ में आ गया तक। प्लस माइनस माइनस कर दीजिए student, sine square x to the power five कर दीजिए यहाँ पे, फिर आपका पीछे साइन एक्स क्यूब है, ठीक है, और एक्स की पावर थ्री का कितना हो जाएगा आपका थ्री एक्स स्क्वायर, पता ना कैसे, इस वाले फॉर्मूले से, ठीक है, एन वाला ये x to the power n, n की जगह क्या रखिए यहाँ पे थ्री रखिए, थ्री, तो यहाँ पे एन थ्री आ जाएगा, एक्स की power three minus one two, तो थ्री एक्स स्क्वायर। समझ में आ गया ना कैसे रखा हमने, कौन सा फॉर्मूला हम अप्लाई कर रहे हैं, तो टू एक्स Cos x cube sine x to the power five cos x to the power five, यहाँ पे भी x to the power n का फॉर्मूला, यही एन ये वाला, तो एन की जगह आप क्या हो गया फाइव, क्या हो गया स्टूडेंट फाइव हो गया, तो यहाँ पे एन की जगह फाइव आ जाएगा, फाइव माइनस वन फोर आ जाएगा। आपको शॉर्ट में बल्कि पता भी रखा ना मैंने बेसिक कंसेप्ट में पीछे, ठीक है। तो क्या हो गया इसका simply five x to the power four हो गया इसका differentiate, ठीक है। तो आप इस थ्री एक्स स्क्वायर को सबसे आगे लिख दें, थ्री एक्स स्क्वायर सबसे आगे, यहाँ हो जाएगा sine square x to the power five and sine x cube, ठीक है। अब इसको आप बढ़िया करके इसको आप लिख दें, ठीक है, मतलब इसको एक प्रॉपर वे में इसको लिख दें, जैसे कि टू फाइव जा कितना कर दे स्टूडेंट आप टेन कर दें, ठीक है, टू फाइव जा टेन, तो ten x to the power four को सबसे आगे लिख दें, बाकी ये है ही आपका साइन, ये क्या आपका sine x to the power five, ठीक है, sine x to the power five, ये भी आपका cos x to the power five, इन पे ब्रैकेट लगाओ या ना लगाओ कोई जरूरी नहीं है। कॉस एक्स क्यूब को हमने पीछे लिख दिया, ठीक है, मतलब एक साथ वालों को एक साथ लिख दिया, ऐसा कुछ नहीं आगे पीछे करना ही है। टू फाइव जा टेन कर दो एक्स की पावर फोर को, बाकी ऐसे ही लिख दो, जरूरी नहीं कि इनको आगे लिखना है, ये भी ठीक है, ठीक है। चलिए माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का क्या है थ्री एक्स स्क्वायर, फिर क्या आपका साइन ये है साइन एक्स क्यूब, इसको आगे लिख दिया, इसको पीछे लिख दिया। खैर ये आगे पीछे करना कोई जरूरी नहीं है, हाँ इनको लिख दो आगे थोड़ा अच्छा लगता है, ठीक है स्टूडेंट। तो यही आपका क्या हो गया फाइनल आंसर हो गया। I hope आपको ये क्वेश्चन बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा। कोई दिक्कत होती ना बाय the way अगर आपको, तो एक बार आप दोबारा से भी बल्कि इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे दोबारा से इसको पॉज करके देखिए कि मैं बोलना क्या चाह रहा था, ठीक है। तो देखिए काफी लेंथ हो गया, काफी चीजें इसमें जा रही थी। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ, ठीक है स्टूडेंट। तो क्वेश्चन नंबर सेवन हम नोट कर लेते हैं, यहाँ पे इसका सॉल्यूशन देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है टू अंडर रूट के अंदर आपका कॉट और फिर आपका एक्स स्क्वायर, ठीक है, यानी कि कॉट के लिए जो एंगल है यहाँ पे वो एक्स स्क्वायर है, यही है ना आपका, ठीक है, two under root cot x square. तो देखिए इसका यहाँ पर कैसे इसका सॉल्यूशन होगा, जरा ध्यान से देखिए। सबसे पहले हम क्या मान लेते हैं सॉल्यूशन जब इसका करते हैं y इक्वल टू या एफ ऑफ एक्स, तो लेट कर लिया y इक्वल टू ये आ गया आपका two under root cot x square, ठीक है जी। चलिए अच्छा जी रूट का, अब मैं इसका जब differentiate करूंगा स्टूडेंट, मैं क्या करूंगा differentiate करूंगा, शॉर्ट में ऐसे लिख दीजिए differentiate with respect to x, ठीक है। तो जब मैं करूंगा तो इधर तो हो जाएगा d y by d x, इधर हो जाएगा आपका two and d upon d x, इसका होगा किसका under root cot x square का। पता ना टू बाहर क्यों हुआ, क्योंकि टू क्या कांस्टेंट है, और जब कांस्टेंट के साथ फंक्शन होता है तो कांस्टेंट का जीरो नहीं होता। हाँ अगर टू टू होता तो डायरेक्ट इसका differentiate जीरो हो जाता क्योंकि कांस्टेंट का जीरो होता है। लेकिन कांस्टेंट के साथ जब फंक्शन होता है तो कांस्टेंट नंबर बाहर हो जाता है और केवल फंक्शन का ही क्या होगा differentiate होता है।
अब देखिए ये रूट के अंदर है स्टूडेंट, ठीक है। रूट का सोल्यूशन ये है कि इसको क्या कर दीजिए, डी अपॉन डी, इसको रूट का मतलब है आपका कॉट, ये जो एक्स स्क्वायर है इसकी पावर एक्चुअली कितनी है, वन बाई टू है। भाई रूट का मतलब वन बाई टू तो होता है ये, बल्कि मैंने आपको बता भी रखा होगा इस तरह से। देखिए ध्यान से, इस पूरे को क्या मान लीजिए कुछ देर के लिए एक्स की तरह ट्रीट कीजिए। देखिए मैंने ये बताया होगा आपको डी की d upon d x basic concept में बता रखा और पिछली वीडियो में बताया था, ठीक है, रूट एक्स। तो ये देखिए यहाँ पे जरा रूट का मतलब क्या होता है भाई, पावर वन अपॉन टू है, d by d x, x to the power कितनी है, वन बाई टू है, इसका मतलब तो यही होता है जी, ठीक है। अब यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगेगा स्टूडेंट आपका, x to the power n वाला, यही वाला देखिए x to the power n, n, n की जगह क्या है वन अपॉन टू। देखिए फॉर्मूले के अप्लाई कीजिए, एन कहाँ जाएगा आगे, यानी कि एन मतलब one by two, x, x मतलब एक्स ही है, एन माइनस वन यानी कि एन मतलब वन बाई टू माइनस क्या कर देंगे, वन कर देंगे। पता चला ना कौन सा फॉर्म लगा रहे हैं, ये वाला d upon d x, x to the power n, n x to the power n minus one, n की जगह क्या रखेंगे हम, one upon two, one upon two, बस सिंपल सा, ठीक है। इसको अगर सॉल्व करेंगे स्टूडेंट, मैंने आपको बताया होगा पिछली वीडियो में, वन अपॉन टू में से माइनस का वन गया तो माइनस का वन अपॉन टू आ जाएगा। आप चाहें तो एलसीएम लेके देख लें, टू एलसीएम आ रहा, वन टू वन जा two, one minus two minus one, सीधी सी बात है, एक में से आधा गया आधा ही बचेगा, सिंबल माइनस का आ जाएगा जो बड़ा नंबर है। माइनस का अगर मैं नीचे लाऊंगा तो किसका हो जाएगा, प्लस का, यहाँ प्लस का हो जाएगा। और वन अपॉन टू का मतलब स्टूडेंट कि आपके पास इसका मतलब क्या है, रूट वैल्यू है। कैसी वैल्यू है, रूट, ठीक है। फिर से वन अपॉन टू को जैसा ये था इसको रूट एक्स ही लिख दिया। तो एक्चुअली आपको डायरेक्ट बल्कि पता भी होना चाहिए, क्योंकि बार बार ना ये इस तरह की चीजें आती रहती हैं। अभी तो छोटा छोटा कैलकुलेशन चल रहा है, लेकिन जब बड़ी बड़ी आती है तो इतने के लिए हम इतना बड़ा कैलकुलेशन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। सीधा रखिए कि d upon d x root x का कितना होता है, one upon two root x होता है। कितना होता है, one upon two root x होता है, ठीक है। अब देखिए इस पूरे को आप एक्स मान के चलिए, इस पूरे को एक्स, ठीक है। तो कितना होगा इसका, मैं डायरेक्ट लिख दूं one upon two root x लिख दें इसे डायरेक्ट। अगर आपको पूरा करना है तो ऐसा कीजिए, अगर आपको प्रॉपर एक्स जगह ये लेके चलिए, x x x x x जगह ये लेके चलिए, मैं इसको चलिए मैंने आप कर ही दिया है तो मैं इसको डायरेक्ट लिख सकता हूँ क्या, एक्स की पावर वन अपॉन टू, यानी कि इस पूरे को मैं एक्स मान रहा हूँ, इसकी पावर वन अपॉन टू को क्या लिखेंगे, ये लिखेंगे one upon two under root x, x मतलब ये पूरा आपका, ठीक है, कॉट एक्स स्क्वायर, ठीक है। कोई प्रॉब्लम, अगर आपको इसको प्रॉपर करना ही है कि नहीं सर इसको मैं करना चाह रहा हूँ, तो ऐसे कीजिए पूरा का पूरा एक्स जगह यहां तक तो आपने कर ही लिया ये चीज, यहाँ ऐसा कीजिए, उसके बाद एन वाला फॉर्मूला वन अपॉन टू आगे, फिर ये एक्स जगह ये चलाते रहो, ऐसे ही करना पूरा, ठीक है। मैंने आपको एक अलग से बताया और उसके बाद डायरेक्ट इसको रख के बता दिया। बात एक ही है, टू से टू क्या हो जाएगा आपका, कैंसिल हो जाएगा स्टूडेंट, ध्यान रखना। अब ये आपका क्या था, एक्स था, एक्स सोचा था इसको, एक्चुअली एक्स नहीं है, तो इसका बाई चेन रूल इसका डी अपॉन डी एक्स होना चाहिए, किसका, कॉट एक्स स्क्वायर का। बात क्लियर है, क्यों हुआ, क्योंकि ये एक्स नहीं है, ये तो हमने केवल सोचा था। तो देखिए वन अपॉन आपका अंडर रूट कितना है, कॉट एक्स स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट। अच्छा, आपको डी अपॉन डी एक्स किसका फॉर्मूला है, d upon d x cot x का फॉर्मूला मैंने बता रखा है जब फॉर्मूला में पढ़ा रहा था। D upon d x cot x का होता है स्टूडेंट माइनस का कॉसेक स्क्वायर एक्स, क्या होता है कॉट एक्स का, माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स। तो देखिए इसका कॉट एक्स का क्या लिख देंगे आप, minus cosec square x, x मतलब एक्स स्क्वायर, भाई एक्स है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे एक्स नहीं है बल्कि एक्स स्क्वायर है, इसको सोच लो कि ये एक्स है, तो minus cosec square x, x मतलब एक्स स्क्वायर, लेकिन वो एक्स नहीं था तो उसका differentiate होगा किसका, एक्स स्क्वायर का। तो जिसको हम सोच रहे हैं एक्चुअली में जो एक्स नहीं है, जिसको हम सोच रहे हैं उसका दोबारा होता है, यानी कि वो चेन रूल में जुड़ जाता है, ठीक है, यानी कि वहीं पर उसका differentiate हो जाएगा मल्टीप्लाई करने पर। तो चलिए, तो देखिए सबसे आगे माइनस हो गया, माइनस को आप लिख दें वन अपॉन, ये आ गया आपका under root cot x square, ठीक है, ये हो गया आपका कॉसेक स्क्वायर एक्स स्क्वायर, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक। एक्स स्क्वायर का कितना होता है, टू एक्स, पता है ना कौन सा फॉर्मूला लगा, एक्स की पावर एन वाला, देखिए यही वाला एन, एन के जगह टू रखिए, एन के जगह टू रखिए, तो यहाँ एन के जगह टू, एक्स की power two minus one, one, one लिखने की जरूरत नहीं है, टू एक्स हो गया सिंपल, कोई प्रॉब्लम, टू एक्स वन जा टू एक्स, तो ये आ गया माइनस का two x upon under root के अंदर आ गया स्टूडेंट आपका कॉट एक्स स्क्वायर और ये पीछे कॉसेक स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए ये हो गया आपका d y by d x, ये तो देखिए आंसर वैसे ये भी सही है, आपका आंसर ये भी सही है, लेकिन NCERT बुक में थोड़ा इसको आगे जो है एक्सपेंड किया हुआ है, मतलब आंसर कुछ और कह रहा है। तो जनरली स्टूडेंट कहते हैं कि सर आंसर ये नहीं आ रहा बुक में, जो आंसर बुक में आ रहा है वही निकाल कर बताओ। देखिए वैसे तो पूरा यही है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप इसको ऐसे कर सकते हैं। यहाँ पे क्लियर हुआ, पहले सबसे मेन चीज यही है कि मैंने कैसे करके लिखा उसको शॉर्ट में लिख दिया। तो अभी अगली बार से मैं पूछूंगा रूट एक्स का, तो आप बोलोगे सीधा one upon two root x, तो इसको एक्स माना मैंने, तो रूट एक्स का one upon two root x, लेकिन एक्स नहीं है उसका दोबारा हुआ इस पूरे को एक्स मान के, ठीक है, क्लियर है बातें। चलिए अब आंसर लाते हैं, ठीक है, और भी इसको करते हैं। देखिए मैं क्या कर रहा हूं, इसको माइनस का टू एक्स, देखिए अपॉन अगर कॉट है तो ऊपर उसको टेन लिख दूं मैं, ऊपर टेन लिख सकते हैं ना ऐसे भाई, क्योंकि कॉट और टेन एक दूसरे के क्या होते हैं, रेसिप्रोकल होते हैं, आपको पता है। कॉसेक स्क्वायर एक्स स्क्वायर आपको ये भी मालूम होगा, ठीक है, ये तो ऐसी है भाई, ऐसे तो होता है टेन एक्स इक्वल टू क्या होता है आपका वन अपॉन कॉट एक्स, या कॉट को ले जाऊं तो वन अपॉन टेन एक्स, ठीक है। तो अपॉन में अगर कॉट है तो ऊपर क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, तो वन अपॉन कॉट का टेन हो गया, क्लियर है। वन कहाँ है, वन लिख लो ना, वन अपॉन इंटू में, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए इसको और सॉल्व करते हैं। देखिए ये भी आपको स्टूडेंट पता होगा, कि भाई टेन एक्स का ये भी तो होता है, टेन एक्स का ये भी तो होता है, sine x upon cos x होता है कि नहीं होता है, ठीक है, साइन एक्स अपॉन, तो इस टेन को साइन अपॉन कॉस में ब्रेक कर दो, ठीक है, क्या कर दो, साइन एक्स, एक्स जगह कौन है, एक्स स्क्वायर अपॉन में कॉस एक्स, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना स्टूडेंट रूट के अंदर है तो हम इस रूट के अंदर ले लेते हैं, इसको भी और इसको भी अलग अलग रूट के अंदर ले लिया, कोई प्रॉब्लम है। टेन एक्स को sine x upon cos root के अंदर है इसलिए हमने भी रूट के अंदर इंडिविजुअल कर दिया, अलग अलग कर दिया। एक्स जगह क्या चल रहा है, एक्स स्क्वायर। अब देखिए वन अपॉन कॉसेक, जो कॉसेक है, कॉसेक का रेसिप्रोकल क्या होता है, साइन, यानी कि कॉसेक को मैं लिख सकता हूँ one upon sine square x square, ठीक है, मतलब कॉसेक को लिख दिया वन अपॉन साइन स्क्वायर है तो हमने भी स्क्वायर कर दिया, एक्स जगह जो चल रहा है वही कर दिया। देखिए NCERT के अकॉर्डिंग थोड़ा आंसर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, बाकी आपका ये भी मैंने कहा सही है। अब देखिए जरा ध्यान से देखिए आप जरा, टू एक्स ये ऐसी है, under root sine x square को चलिए ऐसी रहने दीजिए, अपॉन में जो है उसको भी ऐसी ही रहने दीजिए, मतलब इसको कोई डिस्टर्बेंस नहीं करना। स्टूडेंट इसको आप स्क्वायर वैल्यू को आप दो बार ब्रेक कर दो, यानी कि साइन एक्स स्क्वायर इंटू इसको लिख दो साइन एक्स स्क्वायर। बोलिए ऐसा लिख सकते हैं नहीं लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं, ठीक है, मतलब स्क्वायर वैल्यू इसको दो बार ब्रेक कर दिया, एक बार और एक बार। अब जरा ध्यान दीजिए इसमें थोड़ा आगे और हम सॉल्व करते हैं। ये आपके पास माइनस का टू एक्स अंडर रूट आपका साइन एक्स स्क्वायर, देखते रहिए, अपॉन में चल रहा है अंडर रूट के अंदर cos x square into one upon, अब देखिए जो आपका जो ये साइन एक्स स्क्वायर है ना स्टूडेंट, ये वाला साइन एक्स स्क्वायर है, इसको आप ऐसा लिख दीजिए, कैसे, अंडर रूट के अंदर लिख दीजिए sine x square into under root के अंदर साइन एक्स स्क्वायर। क्यों? क्योंकि आपको मालूम होगा ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि आपको पता होगा कि root x into root x कितना होता है, root x into root x से करेंगे तो एक्स होता है, पता ना कैसे करके होता है, ठीक है, क्योंकि रूट एक्स का एक्चुअली स्क्वायर हो गया, स्क्वायर से रूट कैंसिल, रूट कैसे कैंसिल, क्योंकि इस रूट का मतलब पावर कितनी होती है वन अपॉन टू, तो टू से टू ऐसा यानी कि एक्स निकल कर आता है, root x into root x x ही होगा। तो ऐसे अगर मैं under root sine x square under root sine x square आपको बोलूं तो कितना हो जाएगा एक्चुअली, वो साइन एक्स स्क्वायर ही हो जाएगा, और इनटू में भी एक और साइन एक्स स्क्वायर जिंदा है, ठीक है, यानी कि बचा हुआ है साइन एक्स स्क्वायर अभी एक और है। जरा ध्यान दीजिए, अब ऐसा हमने क्यों किया कि ऐसे ब्रेक करने की जरूरत क्यों पड़ी इतनी खतरनाक तरीके से। स्क्वायर को पहले दो बार लिखा, इस साइन एक्स स्क्वायर को ऐसा लिख दिया root sine x square root, क्योंकि under root x under root x x ही होता है। ऐसा इसलिए कि स्टूडेंट हमने कि मैं एक से एक काट दूं ऐसे, देखिए साफ साफ आपको बल्कि दिखा पाऊं, मैं कट करने का तो यहीं पे कट कर देता है क्योंकि मुझे पता है कि इससे ये रूट टाइम कट जाएगा, यानी कि अंडर रूट ये इससे ये कितनी बार कट जाएगा, under root sine x square time cut जाएगा, मैं डायरेक्ट भी कर सकता हूं, ठीक है। ऐसा समझिए कि अगर आपके पास ऐसा ना ऊपर अगर रूट एक्स है और नीचे क्या है एक्स है, तो मैं तो डायरेक्ट भी कट कर सकता हूं क्योंकि मुझे पता है रूट एक्स से ये एक्स कितनी बार कट जाएगा, रूट एक्स टाइम, यानी कि वन अपॉन रूट एक्स इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन मैंने ऐसा किया कि रूट एक्स अपॉन एक्स को मैंने थोड़ा और डिटेल में आपको समझाया, उसको ऊपर वाले को नहीं छेड़ा, एक्स को क्या लिख दिया, root x into root x, जैसा अभी आपको बताया under root x into under root x, एक से एक कट गया तो बात एक ही है, वन अपॉन रूट एक्स बचा। आप जैसा समझो, ठीक है, जितनी फास्ट आप कैलकुलेशन कर सकते हो वो डिपेंड करता है आप पर। बात क्लियर है? चलिए जी, अच्छा अब ए, एक काम यहाँ पे और कर रहे हैं, देखिए आंसर बनाने के लिए काफी काम करना पड़ता है। माइनस टू एक्स अपॉन, ध्यान दीजिए अपॉन में ये रूट के अंदर है और ये भी रूट के अंदर है, एंगल देखिए सेम है, x square x square same है, तो इन दोनों को क्यों ना हम रूट के अंदर एक ही बार लिख दें, ठीक है, यानी कि साइन एक्स स्क्वायर और कॉस एक्स स्क्वायर, इन दोनों के दोनों रूट के अंदर है, ये भी रूट के अंदर है, ये भी, ये भी एक्स स्क्वायर का एंगल है, ये भी, यानी कि एंगल भी सेम है, तो इन दोनों को एक साथ लिख दिया। साइन एक्स स्क्वायर को सबसे आगे लिख दिया हमने, ये वाला साइन एक्स स्क्वायर को सबसे आगे लिख दिया, ठीक है, जो स्क्वायर वाला है ये वाला, इसको सबसे आगे कर दिया, कोई प्रॉब्लम। एक और काम करते हैं स्टूडेंट, इसमें हम देखिए और एक और काम कर रहे हैं, रूट टू से हम ऊपर भी मल्टीप्लाई कर रहे हैं और रूट टू से नीचे भी मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ भी मल्टीप्लाई कर रहे हैं, बल्कि इस टू को सीधा अंदर ही डाल देते हैं यहाँ। बात क्लियर, समझ में आया क्या बोला भाई, रूट टू से ऊपर भी मल्टीप्लाई और नीचे भी मल्टीप्लाई कर दी, ऊपर भी और नीचे भी, देखिए रूट टू से रूट टू कैंसिल, बात एक ही है, जो नीचे करना उसको सीधा रूट के अंदर ही डाल दिया, बात एक ही है। अब देखिए ऐसा क्यों किया, देखिए फॉर्मूला बनता आपका ये, ये आपने बहुत एक इलेवंथ क्लास से रटा हुआ फॉर्मूला है, किसका, कि साइन टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, two sine x cos x, ये फॉर्मूला है और बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला और काफी जगह इसका यूज होता है। देखिए साइन टू एक्स का formula two sine x cos x, अब यहाँ पे कहाँ बना वो, देखिए two sine x cos x, वही चीज बनी कि नहीं बनी, देखिए टू साइन एक्स, एक्स जगह कौन है, एक्स स्क्वायर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कॉस एक्स जगह कौन है, एक्स स्क्वायर, तो इस चीज को हम ऐसा लिखेंगे, ध्यान रखना, ठीक है। तो देखिए ऊपर हो गया two root two, two under root two x upon में साइन एक्स स्क्वायर, इस पूरे को क्या लिख देंगे स्टूडेंट हम, ये लिख देंगे साइन टू एक्स, एक्स जगह कौन चल रहा है, एक्स स्क्वायर चल रहा है, ठीक है, यही इसका फाइनल आंसर है d y by d x. समझ में आया आंसर? पूरा वीडियो दोबारा से देखिए, एक एक चीज देखिए। मैंने कहा आंसर तो हम यहाँ भी दे सकते हैं, लेकिन आगे हमने कैसे करके बनाया वो भी मैंने आपको पूरा बताया कि NCERT बुक में इस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ है आपके पास, ठीक है। तो देखना आप पूरा वीडियो एक बार दोबारा। चलिए क्वेश्चन एट, एट कर लेते हैं, इसमें बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कॉस रूट एक्स है, ठीक है, क्या है, कॉस रूट एक्स, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, दिख भी रहा आपको, छोटा सा क्वेश्चन है, ठीक है, कुछ भी बड़ा क्वेश्चन नहीं है। तो सबसे पहले जब सॉल्यूशन करते हैं तो आप y इक्वल टू या क्या इक्वल टू मान लें एफ ऑफ एक्स, तो हम y मान लें जनरली। तो देखिए आपके लिखेंगे differentiate, शॉर्ट में लिख दीजिए, पूरा मत लिखिए, विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, जैसे विथ रेस्पेक्ट टू एक्स भी मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है, विथ रेस्पेक्ट टू, नहीं तो पूरा आप लिख सकते हैं। चलिए इधर तो हो जाएगा आपका d y by d x, इधर चलिए पहले डी अपॉन डी एक्स लगा दीजिए आगे, अभी करिए मत। अब आपको पता है जी क्या कि कॉस एक्स का क्या होता है, अगर मैं डी अपॉन डी एक्स बोलूँ आपको कॉस एक्स का, तो अभी आपको पीछे ही बताया माइनस का साइन एक्स होता है, तो ये इसको एक्स मान लीजिए क्योंकि अब ये एक्स नहीं है, तो कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स, क्योंकि देखिए फॉर्मूला तो आपको एक्स में ही बताया जाएगा ना, ठीक है, बात आ रही समझ में। अब यहाँ पे x की वैल्यू कुछ भी चेंज हो सकती है, यहाँ पे रूट एक्स है तो फिलहाल हम रूट एक्स कर लेते हैं, लेकिन वो x नहीं है तो उसका क्या होगा, differentiate होगा फिर चेन रूल के अकॉर्डिंग, ठीक है, यानी कि cos x का माइनस साइन एक्स, अब x मत रखना, रखना तो वही है जो है, अब क्योंकि वो x नहीं था तो चेन रूल के according d upon d x उसका होगा, इसका रूट एक्स, अगर x होता तो बात खत्म हो जाती, ठीक है। अगर यहाँ पे मान लीजिए एक्स स्क्वायर होता तो एक्स स्क्वायर का करते हैं हम, ठीक है। चलिए माइनस का साइन रूट एक्स, अब देखिए रूट एक्स का अभी आपको स्टूडेंट मैंने कंप्लीट बताया, आप पूरा इसी इसी तरह कर सकते हैं। रूट एक्स का कितना होता है फाइनली बोलिए, one upon two root x, कैसे निकाल रखा आप देख सकते हैं, ठीक है, पूरा का पूरा। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, दोबारा दोबारा करने की जरूरत नहीं है। One upon two under root x सीधा हमने लिख दिया है इसका आंसर, ठीक है। आप चाहें तो इसको प्रॉपर क्या कर सकते हैं, अच्छी तरीके से इसको बना सकते हैं, मतलब माइनस का sine root x upon one किंटू यही आएगा, upon two root x, upon में क्या आ जाएगा two under root x, this is d y by d x, यानी कि differentiate हो गया, ये आपका फाइनल आंसर है, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर एट तो बहुत आसान था, तो जरा मेहनत करनी पड़ी हमें क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन में करनी पड़ी, क्योंकि काफ़ी चीज़ें जा रही थी, थोड़ा सा आपका जो माइंड है काफ़ी घुमा भी होगा इसमें कि एक्चुअली बात क्या हो रही है, तो ढंग से समझे। और क्वेश्चन नंबर वन टू फाइव की जो पहली वीडियो उसको भी आप जरूर देखें बेसिक के लिए, ठीक है। Thank you so much for watching this video.